नमस्कार मैं हुजुही वर्मा और आप देख रहे हैं न्यूज लाइव एंपी रॉपका तानाप का किनारा हो और उससे गुनगुनाती हवाय छूगर अगर आपकी खर की खिड़ की से अंदर आए तो वाह ऐसे आशियाने के क्या कहने और कौन भला पेर ऐसे आशियाने को छ चोड़ना चाहेगा मध्यप्रदेश के पूर मुख्यमंत्री कमलनाथ भी शायद ऐसे ही लोगों में से एक है जो ऐसे आशियाने याने उस मुख्यमंत्री निवास को अब नहीं छोड़ पा रहे है जो अब उनका है ही नहीं मुख्यमंत्री निवास याने भोपाल की शामल मुख्यमंत्री अब शिवरा सिंग चौहान है लगे नितना लंबी अवधी गुजरने के बावजूत कमलनाथ अपना वो बंगला चोड़ना नहीं चाहते जो सरकारी तोर पर मुख्यमंत्री के लिए आवंटित होता है जबकि इसी शहर यादे राजधानी गुपाल में उनके पास कुछ अन्य बंगले भी है एक बंगला हो जो फुद उनके नाम से अलॉट है और एक बंगला हो जो उनके बेटे नकुलनाथ को बतौर सांसर दिया है आपको याद दिलादें यह वही बंगला है जो जो तिरादेत सिंधिया अपने लिए चाहते थे लेकिन कमलनाथ ने अपने बेटे को तपज्जो दिया और नकुलनाथ के नाम वो बंगला कर दिया जगडे की एक जड़ शायद भूदी रहा हो खैर मुद्द यह है कि कमलनाथ आखिर अब तक इस बंगले को क्यों ही छोड़ रहे क्योंक तक कमलनाथ खुद इस बंगले में शिफ्ट नहीं हुए थे पहले शिफ्ट नहीं हुए और अब बंगला छोड़ नहीं पा रहे आखिर इसकी वचय क्या है तमाम तरे की अटगले तमाम तरे की बातचीत सोचल मेडिया पर वायरल हो रही है एक मैसेच कॉंग्रेस की तरफ मैदान पर जंडा पहराएंगे तो क्या कमलनाथ अभी भी इसी भ्रम में है कि 15 अगस्त को वही मुख्यमंत्री होंगे और वही जंडा पहराएंगे और तब तक क्या वो बंगला अपने ही पास रखेंगे सवाल बहुत सारे हैं जुसमें पहला सवाल यही है कि शिवरासिक जोहान वापस का मुख्यमंत्री निवास मिश्रफ्ट हो सकेगे और कमलनाथ उस घर से अपना अधिकार कप्च को